तो नमस्कार, जय हिंद, मैं आपका दोस्त साथी मित्रानी सम्राट। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि love jihad से हिन्दू लडकियाँ कैसे बचें, क्योंकि क्योंकि आप में से बहुत से लोग love jihad वाले VIDEO में लगातार कमेंट कर रहे थे कि आपने love jihad से रिलेटेड हर एक चीज़ इस VIDEO में बता दी, लेकिन इसमें यह नहीं बताया कि love jihad से बचना कैसे है, क्योंकि वो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ों में से एक है। तो आज इस VIDEO में आपको आसान और सिंपल भाषा में बताने वाले हैं कि हिन्दू लडकियाँ love jihad से कैसे बच सकती हैं, किन चीज़ों का अगर वो ध्यान रखती हैं तो आसानी से वो love jihad से बच सकती हैं। तो चलिए बिना किसी देर के इस VIDEO को शुरू करते हैं। VIDEO को शुरू करने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपने love jihad वाली VIDEO नहीं देखी है तो एक बार जरूर देख लीजिएगा। उस VIDEO में आपको love jihad से रिलेटेड ढेर सारी नॉलेज मिलने वाली है कि love jihad क्या है, love jihad की शुरुआत कैसे हुई, love jihad कैसे किया जाता है, तमाम प्रकार की चीज़ें उसमें जानकारी आपको मिलने वाली है। उस VIDEO की जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या तो ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप तमाम प्रकार की VIDEO को आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए आज के टॉपिक पे चलते हैं कि love jihad से हिन्दू लडकियाँ कैसे कैसे बच सकती हैं। तो आज का हमारा टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और हिन्दू लड़कियों के लिए, हिंदी बहन बेटियों के लिए बहुत ही बहुत ही यूजफुल VIDEO है, तो इसलिए पूरी VIDEO को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि अगर आपको love jihad से बचना है तो आपको किन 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 चीज़ों का ध्यान रखना होगा। तो सबसे पहला नंबर जो आपको ध्यान रखना है वो है अनजान लड़कों को मित्र न बनाएं। सबसे पहला नंबर पॉइंट है कि अनजान लड़कों को मित्र न बनाएं। उसमें से सबसे महत्वपूर्ण पॉइंटों में से भी एक है कि क्या होता है कि आज के समय में लगातार अनजान व्यक्ति होते हैं जिसमें हमारी तो बहुत ही एक तरीके से निमित्त मात्र भर उनसे पहचान होती है, ऊपरी तौर पे थोड़ी सी पहचान होती है, लेकिन उनसे हम काफ़ी घुल मिल जाते हैं, काफ़ी उनके साथ रहना आना जाना सब कुछ चीज़ बातें हर एक चीज़ चलने लगती है। उस स्थिति में हमें ये जानकारी नहीं रहती कि व्यक्ति कौन है, कहाँ से है, इसका परिवार क्या है, किस धर्म से ताल्लुक रखता है, इसका एक्चुअली में नाम क्या है, क्योंकि नाम जो होता है वो लगातार बदल कर आपके सामने प्रत्यक्ष रूप से love jihad जो करने आते हैं वो आपके सामने, अगर नाम रहेगा अब्दुल तो आपके सामने आएंगे राम के नाम से आपके सामने आएंगे। तो इस तरीके से आपके सामने वो प्रदर्शित होते हैं जिनके बारे में आपको जानकारी नहीं है, जिनके बारे में आपको कुछ पता नहीं है, तो उन व्यक्तियों से आप थोड़ी सी दूरी बना के रखें, तब आप love jihad से बच सकते हैं। तो इसमें से जो हमारा पहला नंबर पॉइंट है यही है कि अनजान व्यक्ति से दूर रहें जिसके बारे में आप कुछ भी नहीं जानते हैं, जिसके बारे में आपकी जान पहचान नहीं, जिसके बारे में आपका परिवार, घर या अन्य किसी भी तरीके से कोई ताल्लुक नहीं है, अच्छे तरीके से जिसके बारे में आप पहचानते नहीं, जानते नहीं है, उससे थोड़ी आपको दूरी बना कर रखें, उन व्यक्तियों से दूर रहें, तभी आप love jihad से बच सकते हैं। तो पहला नंबर आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा कि आपको अनजान व्यक्ति से बिल्कुल दूर रहना है। उसके बाद जो दूसरा नंबर पॉइंट है वो दूसरा नंबर पॉइंट है फेक आईडी से आपको बचें। ये दूसरा नंबर पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है और इसमें love jihad बहुत ही भरपूर मात्रा में इसके माध्यम से किया जाता है। क्या होता है कि एक कुछ व्यक्ति होते हैं जो एक आईडी बना लेते हैं, सोशल मीडिया में लगातार आईडी बनाना बहुत बड़ी बात नहीं है, और उसमें उनका अगर नाम किसी भी तरीके से रहीम नाम है तो उसमें उन्होंने राम राम श्याम या मोहन गीत जो भी रखना होगा वो रख लेते हैं। Hindu एक नाम रख लेते हैं और उसके माध्यम से हिंदू लड़कियों को मैसेज करते हैं, काफ़ी मीठी मीठी बातें करते हैं, जिससे इसमें काफ़ी हिंदू लड़कियाँ आकर्षित हो जाती हैं, काफ़ी आ जाती हैं और इसमें लगातार बात बढ़ती है और आगे बढ़ते बढ़ते और कुछ इस हद तक पहुंच जाती है कि उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, love jihad के शिकार हो जाती है। तो इस स्थिति में आपको सबसे महत्वपूर्ण ध्यान दे, देना है कि इस इस तरीके की फेक आईडी जो भी, भी आपके पास मैसेज आते हैं या किसी भी तरीके से कुछ चीज़ें आपके आपके अकाउंट के माध्यम से भेजी जाती है, आपके पास आते हैं, तो उन चीज़ों को आपको थोड़ी सी निगलेक्ट करना है। आप उनकी चीज़ों में ज़्यादा बहकावे में ना आए, उन चीज़ों पर ज़्यादा आप वो ना करें। तो इस फेक आईडी से आपको बचना है, क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उनका एक तरीके से आप कह सकते हैं औजार होता है love jihad करने के लिए। तो फेक आईडी से आपको महत्वपूर्ण चीज़ों में से बचना है, क्योंकि इसी फेक आईडी के माध्यम से आज के डेट में वो भरपूर मात्रा में love jihad का शिकार हिंदू लड़कियों को बनाते हैं। तो अगर ऐसा कोई भी मैसेज आपके अकाउंट में, सोशल मीडिया अकाउंट्स में आ रहे हैं, तो उन उन मैसेजेस से आप बचें और अगर हो सके तो उनको तुरंत ब्लॉक कर दें, जिससे आप love jihad से आसानी तौर पर बच पाएँ। तो दूसरा नंबर पॉइंट आपको ध्यान रखना है, फेक आईडी से आपको बचना है। उसके बाद तीसरा नंबर, महंगी शौक शान के लालच में न आए। ये इस परिप्रेक्ष्य में हम कह रहे हैं कि महंगी शौक शान के लालच में, क्योंकि महंगी शौक शान से हमें कुछ नहीं, आप जो भी आपका मन है, आप अपनी लाइफ है, आप सही तरीके से कर सकते हैं। लेकिन इसका परिप्रेक्ष्य महंगी सोन शौक शान के लालच में न आए का मतलब है कि रियल शौक शान नहीं, बल्कि फेक शौक शान होती है। इसमें क्या होता है कि एक बच्चे जो लड़के होते हैं जो love jihad करने के लिए आगे आते हैं, तो उनको एक महंगी महंगी चीज़ें प्रोवाइड की जाती है, महंगी बाइक्स बाइक्स प्रोवाइड कराई जाती है, महंगे कपड़े प्रोवाइड कराए जाते हैं, महंगे आईफोन्स या फोन्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो उस स्थिति में क्या होता है कि वो जाते हैं और अगल बगल काफ़ी घूमते हैं, तो उससे जो लड़कियों को ऐसा लगता है कि काफ़ी अमीर घर का है, काफ़ी रिच बैकग्राउंड से आता व्यक्ति है, काफ़ी बड़ा है। उसके साथ साथ तो लड़कियों को काफ़ी चीज़ें भी प्रोवाइड कराने के लिए उपलब्ध रहती है। अगर वो कपड़े का डिमांड करती है या कुछ भी तरीके से गिफ्ट की मांग करती है, महंगे महंगे गिफ्ट, तो वो काफ़ी कह सकते हैं कि उनको प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। तो इस स्थिति में क्या होता है कि इनके पीछे गिरोह काम करता है जो love jihad के लिए इनको उकसाता है, love jihad के लिए करने के लिए लगातार आगे बढ़ाता है। तो एक गिरोह सब चीज़ इनको प्रोवाइड कराता है कि आप ये चीज़ लो और इस तरीके से आप इस जगह पे जाके इस तरीके का काम करो। तो ये उनसे लगातार एक तरीके से स्पॉन्सर रहते हैं और उसी के साथ ही आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे अगर स्थिति आपको देखने को मिलती है आपके आसपास, तो इन चीज़ों से आपको बचना है, न कि इनके ओर आकर्षित होना है, क्योंकि ये चीज़ इसी तरीके से आप आप कह सकते हैं कि गिरोह के माध्यम से दिखावा करके और लोगों को आकर्षित करके love jihad का शिकार बनाते हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर आपको कहीं पे भी दिखे ऐसी स्थिति, तो उससे थोड़ी सी आपको बचना है और इन महंगी शौक शान के फेक महंगी शौक शान के लालच में आपको नहीं आना है। तो तीसरा नंबर आपको पॉइंट विशेष तौर पर ध्यान रखना है। उसके बाद चौथा नंबर जो पॉइंट है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है कि अगर कोई कुछ कहता है तो अपने परिवार को बताएं। अगर सामने वाला व्यक्ति, अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो जो आपको इस तरीके से कुछ कहता है कि चलिए हम भाग के शादी कर लेते हैं, या शादी करने के बाद हम फिर घर में बता देंगे, या और ऐसी कुछ घटनाएं घटित होती हैं, तो इस तरीके की चीज़ों का आप तुरंत उसमें, बल्कि उसके बहकावे में ना आए, बल्कि आप अपने घर में आकर ये ये चीज़ें जो कह रहा है सामने वाले व्यक्ति, उसके बारे में अपने घर में बताएं। अगर मम्मी पापा को नहीं बता सकते हैं तो अपने भाई को, अपनी बहन को, या जो भी ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में आप, जिससे आप बता सकते हैं, उसको बताएं कि ये व्यक्ति हमसे ऐसा कह रहा था, जिससे समय रहते हुए एक अच्छा कदम उठाया जा सके और आपकी जिंदगी बर्बाद होने से बचा ली जा सके।
तो इस इस स्थिति की अगर कोई भी आपके जीवन में इस तरह की घटना घटित हो तो ये चीज़ आप तुरंत करें कि आप अपने घर में आकर ऐसी घटना के बारे में तुरंत अवगत कराएं, जिस समय रहते हुए ऐसा कोई भी काम न होने दिया जाए जिससे आपकी ज़िंदगी पर प्रभाव पड़े। तो चौथा भी आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई कुछ कहता है तो आपको अपने परिवार पे परिवार को आकर तुरंत बताना है। उसके बाद जो अंतिम नंबर पॉइंट है वो पांचवा नंबर है। पांचवा नंबर है कि मुस्लिम सहेली एवं मुस्लिम मित्रों से थोड़ी सी दूरी बनाए के रखें। ये इस परिप्रेक्ष्य में कहा जा रहा है कि आज के समय में जितना भी love jihad हुए हैं, जितना हम लोगों ने देखा है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, चाहे वो मुस्लिम सहेलियां हों चाहे मुस्लिम मित्र हों। ये कहीं ना कहीं ये खुद करते हैं या दूसरे के दूसरे गिरोह में ले जाकर उनको शामिल कराते हैं, उनको साथ आगे पीछे कुछ बातें बढ़वाते हैं और इस तरीके से उनमें करके उनको love jihad के शिकार होने से होने को होने के लिए प्रेरित करते हैं या फंसाते हैं। तो इस स्थिति में आपको सबसे महत्वपूर्ण ये ध्यान रखना है कि अगर जो भी मुस्लिम सहेली हैं, जो भी मुस्लिम मित्र हैं, उनसे थोड़ी सी दूरी बना के रखना है। हर एक मुस्लिम मित्र या हर एक मुस्लिम सहेली ऐसी नहीं होती है, इसका मैं बिल्कुल समर्थन नहीं कर सकता, लेकिन मेन चीज़ यह है कि अगर सब हैं तो हमको कहीं ना कहीं थोड़ी सी सतर्कता बरतनी जरूरी है, क्योंकि कौन व्यक्ति को सपोला निकल जाए, कौन सा सांप निकल जाए हमें मालूम नहीं है, और जहरीला अगर सांप निकला तो आपको काटेगा जरूर। तो इस स्थिति में आपको विशेष ये ध्यान रखना है कि उनसे थोड़ी सी आपको दूरी बना के रखनी, बच के रखना है, बच के रहना है, जिससे आप love jihad से शिकार न हो पाए। तो इस स्थिति में आपको ये मुस्लिम सहेलियां और मुस्लिम मित्रों से भी थोड़ी सी बच के और सतर्क होकर चलना होगा, तभी आप love jihad से शिकार होने से आप बच पाएंगे। तो ये तमाम प्रकार के तथ्य आपके सामने रखा है, एक बार फिर से आपको बता दे रहे हैं। पहला नंबर है कि अनजान व्यक्ति से आपको दूर रहना है, दूसरा नंबर फेक आईडी से आपको बचना है, तीसरा नंबर है कि महंगे शौक शान के लालच में आपको नहीं आना है, और चौथा नंबर है कि कोई कुछ कहता है तो आप अपने घर में बताएं, और पांचवा नंबर है कि मुस्लिम सहेली एवं मुस्लिम मित्र से थोड़ी सी सतर्कता आपको बरतनी है। तो ये तमाम प्रकार की चीज़ें आपको समझ में आ गए हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो हम आपके पास लाते रहते हैं। उसके साथ साथ अगर आपने love jihad वाली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जरूर देख लीजिए, उसमें आपको love jihad से रिलेटेड ढेर सारे नॉलेज मिलने वाले हैं। उसके साथ साथ bajrang dal, vhp, rss, इससे रिलेटेड काफ़ी वीडियो हमारे इस चैनल पर मिल जाएंगे, वहाँ पर आप क्लिक करके उन तमाम प्रकार की वीडियो को देख सकते हैं। तो अभी लेते हैं आपसे भी, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।